तो आइए जो है हम लोग तो आइए जो है NCERT का क्वेश्चन हम लोग जो है फर्स्ट चैप्टर क्या है, electric charge and electric field का करने वाले हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड का और NCERT बुक का है। तो हम लोग ने टोटल क्वेश्चन 19 किया है। तो आज हम लोग जो है कितने से करने वाले हैं, तो हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं 20 से। तो आप लोग बुक लेके के साथ में रीड करिए जिससे आप लोग का क्वेश्चन समझ में आए। तो ठीक है ना, तो क्वेश्चन 20 क्या है, तो आइए हम लोग थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। 20 है, a point charge cause an electric flux minus one into ten power three newton per coulomb per coulomb to pass through a spherical Gaussian surface of 10 centimetre radius centred on the charge. If the radius of the Gaussian surface were double तो हाउ मच फ्लक्स वुड। ठीक है, सबसे पहले क्या दे रखा है कि अगर 20 है, जैसे मान लीजिए इसमें क्या दिया, एक गासियन सरफेस यहाँ है और दूसरा गासियन सरफेस इसकी डबल रेडियस का, मान लीजिए ए आर है तो ये कितने का होगा, टू आर का होगा। तो हम लोग जानते क्या होता है, फ्लक्स जो है, flux depends on, on charge, it does not depend radius of the Gaussian, radius of the surface भी लिख सकते हैं, ठीक है, या स्फीयर। तो ये रेडियस पर डिपेंड नहीं करता, इसलिए क्या लिखेंगे, एक ऑप्शन होगा जो, तो लिखेंगे क्या, flux is same, flux is same when radius is double. अगर रेडियस को हम डबल कर देंगे तब भी हमारा फ्लक्स क्या रहेगा, सेम रहेगा। ठीक है, रेडियस को डबल करने के बाद भी क्या होगा, फ्लक्स सेम होगा, क्योंकि बता दिया कि जो हमारा फ्लक्स होता है वो किस पर डिपेंड करता है, तो सिर्फ चार्ज पे डिपेंड करता है, जो सेंटर्ड पे होता है, जो स्फीयर के सेंटर में होता है। ठीक है, अब क्या बोला है सेकंड उसमें कि बी वाला, what is the value of point charge की वैल्यू क्या होगी और फ्लक्स की वैल्यू दे रखा है। तो फ्लक्स की वैल्यू कितना दिया है, माइनस वन इंटू टेन की पावर थ्री न्यूटन कहाँ गया, मीटर स्क्वायर पर कूलम। ये हमारी फ्लक्स या वेबर भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो और आगे क्या है हमारा, गासियन सरफेस है, साइड दिया तो साइड से नहीं, मतलब हम लोग जानते हैं फाई इज इक्वल टू होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not, ठीक है ना। तो हम लोग की वैल्यू क्यू इज इक्वल कितना होगा, फाई इंटू एप्सिलॉन not हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग क्यू लिखेंगे कितना, फाई की वैल्यू आ गई वन इंटू माइनस के साथ टेन की पावर थ्री और multiply eight point eight five ten की पावर यहाँ पे माइनस ट्वेल्व ले लिया, ठीक है। तो क्यू की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, तो minus eight point eight five ten की पावर कितना हो गया, तो मल्टीप्लाई यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ माइनस नाइन आएगा, ये इतना कूलाम चार्ज होगा, ठीक है। इतना हमारा क्या हो जाएगा, तो क्वेश्चन ट्वेंटी का पहले का आंसर होगा फ्लक्स सेम होगा अगर रेडियस डबल होगा तब भी, और सेकंड में बोला है कि यूनिट चार्ज कितना होगा, तो चार्ज हम लोग का इस फार्मूले से क्यू अपॉन से निकालेंगे तो वैल्यू आएगी minus eight point eight five ten minus nineteen coulomb, ठीक है ना, आया समझ में। तो देख लीजिए। तो चलिए हम लोग सेकंड क्वेश्चन लेते हैं, इसको इरेज करते तो कोशिश करेंगे यहाँ पे लिखने की, फिर बाद में सॉल्व, ठीक है। इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए तब आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। तो देखिएगा सेकंड क्वेश्चन क्या है, चलिए रीड कर लेते हैं, मतलब ट्वेंटी वन है। A conducting sphere of radius 10 centimeter has unknown resistance if the electric field 20 centimeter from the center of the sphere is 1.5 10 की पावर 3 न्यूटन पर कूलम। क्या कि कोई कंडक्टिंग स्फीयर है जिसका रेडियस 10 सेंटीमीटर हैज अननोन चार्ज, उस पर अगर इफ द इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो 20 सेंटीमीटर हो from the centre of the sphere से, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड अगर सेंटर से 20 सेंटीमीटर पे है 1.5 टेन की पावर 3 न्यूटन पर coulomb and point radially outward, जो कि बाहर की तरफ डायरेक्शन हो, तो what is the net charge on the sphere पे टोटल कितना चार्ज होगा यही बताना, ठीक है। देखिएगा सेम फिगर अगर हम कर सकते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर 21 वैल्यू की बात अगर करें तो हमारा जो आर की वैल्यू हो जाएगा वो ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, उसको चेंज करेंगे ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस कितना हो जाएगा तो टू मीटर होगा। पहली बात ये हो गया। दूसरी वैल्यू क्या हमने दे रखी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दिया है, ई इज इक्वल कितना दिया है, तो ये बोला वन पॉइंट फाइव टेन की power and three newton per coulomb, ये ई की वैल्यू है, ठीक है। बोला क्या, what is the net charge on the sphere पे कितना चार्ज होगा ये बताना है। क्या होगा, स्फीयर पे कितना चार्ज होगा, आर की वैल्यू दिया है और हमारा ये दिया है, तो हम लोग जानते हैं ई इज इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. देखिए ये फॉर्मूला है, E is equal to one upon four Q upon R square. तो क्यू की वैल्यू निकालने के लिए इसको इधर जब कर देंगे तो यहाँ से हमने देखा क्या जब इधर जाएगा तो ई इस ई आर स्क्वायर और यहाँ पे हमने क्या है कि फोर पाई एप्सिलॉन not हो गया। जब ई की वैल्यू हमने देखा कि हमारी वैल्यू कितनी है यहाँ से, तो ये है वन पॉइंट फाइव टेन की पावर थ्री, आर की वैल्यू हमने देखा कि यहाँ कितना है ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस टू है, इसका स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू की बात करते हैं तो यहाँ पे है, देखिएगा यहाँ पे जब ये वन अपान के साथ होता है, one upon four pi epsilon naught की वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। अगर नीचे वाले की वैल्यू लेंगे तो ये अपान में आ जाएगा nine into ten power nine. आगे और सॉल्व कर लेंगे तो हम लोग ये देखते हैं क्या चीज़ कि ये हमारा यहाँ पे पॉइंट है, अगर यहाँ पॉइंट है तो अगर हम यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, यहाँ पे बीस का स्क्वायर कितना होगा चार सौ हो जाएगा, और नंबर नंबर नाइन बचा टेन की पावर अब सॉल्व के लिए यहाँ कितना है दो दूनी चार यहाँ से आ गया, मतलब टेन पावर माइनस फोर यहाँ हो गया, ठीक है ना। अब माइनस फोर यहाँ हो गया तो यहाँ से हमने सब्ट्रैक्ट किया, प्लस हटा दिया तो टेन पावर माइनस वन बचा, टेन पावर माइनस वन ये जाके कितना हो जाएगा ऊपर माइनस दस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ एक बचा और ये वाला इधर से जाके टेन हो गया। अभी देखिएगा क्या करना हम लोग को, अभी दो जीरो यहाँ है, ठीक है, तो अगर हम लोग इसको काटेंगे, चलिए हम देखते हैं वन पॉइंट फाइव यहाँ फोर करके यहाँ पे नाइन लिखते हैं और यहाँ से इस पॉइंट को हटातेंगे, अब यहाँ नाइन्टी हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या कंडीशन बनी तब, एक तरह से इस पॉइंट को हटाएँगे तो यहाँ देखिए यहाँ से दो सब्ट्रैक्ट होगा तो माइनस आठ बचेगा, यहाँ से दो ये है तो यहाँ से दो जब जीरो होगा प्लस वाला माइनस वाला आठ दस हट के दो हो जाएगा, मतलब आठ हो जाएगा। और यहाँ से जीरो जब एक जाएगा नीचे से तो ये जाके नौ कर देगा, तो यहाँ पे अब ये भी हट गया। अब इसको काट दे, अब इसको इससे काटेंगे तो थ्री से काटेंगे, थ्री फाइव जा और थ्री से आ गया, टोटल वैल्यू आ गई कितनी आपकी बीस आ गई बटे तीन आ गई। बीस में जब डिवाइड करें six point six seven into ten की पावर आप नाइन लिख सकते हैं। तो ये आपने देखा कितना आ गया, इतना जो है कूलाम आ गया, कितना सिक्स पॉइंट से टेन पर माइनस नाइन कूलाम, ये आपका आंसर आ गया। तो आप लोग ध्यान से देख लिए, देखें कि कट उट तो नहीं रहा है, तो आप लोग ध्यान से देख लिए। मैं इधर थोड़ा सा और आपको बढ़ा देता हूँ देखने के लिए, तो ये देखिए, ठीक है ना, आया समझ में। तो क्वेश्चन क्या हो गया हमारा, तो इस तरीके से हमने देखा कि हमारा क्वेश्चन जो है वैल्यू क्या आ गई, समझ आएगी बीच में, इसलिए क्योंकि लाइट नहीं है तो लाइट चलानी पड़ी है, तो थोड़ा सा लाइटिंग है बट दिख रहा है वहाँ क्या Q equal minus one ten की पावर थ्री और इंटू एट पॉइंट इतना हो गया। तो वैल्यू आप लोग ध्यान से देख ले। तो चलिए हम लोग अब क्या करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर कौन सा ले लेते हैं, तो इसको इरेज कर देते हैं हम।
आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा था, तो 21 है। तो चलिए 22 के लिए हम लोग पढ़ते हैं आगे। 22 क्वेश्चन क्या है, बुक से आप रीड करिएगा, आपको समझ में आएगा। 22 है, a uniformly charged conducting sphere of diameter 2.4 and has a surface area, surface charge density of 80 microcoulomb per meter square. Find the charge on the sphere. एक दूसरा, what is the total electric flux leaving the surface of the sphere. क्या है, a uniformly charge conducting sphere 2.4 है और has a surface charge density दिया है 80 microcoulomb per metre square. Find the charge on the sphere पे कितना चार्ज हो गया बताना है। What is total flux leaving the surface of the charge कितना हो गया बताना है। बाद में क्या बताना हम लोग को कि what is the total electric flux leaving the surface, कितना टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स पास करेगा ये, ठीक है। तो चलिए हम लोग का क्वेश्चन क्या है, अभी क्वेश्चन हम लोग का है 23 क्वेश्चन, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं क्या इसमें हमें दिया है। 20 नहीं 22 हो गए, 20 क्वेश्चन 2 है, ठीक है। देखिए क्या दिया, आर की वैल्यू दिया है, ये हो गया डायमीटर है उसका आधा 1.2 मीटर हो गया, ठीक है। सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा दे रखा है 80 माइक्रो कूलाम दिया, माइक्रो को हम लोग कूलाम बदल देते हैं, टेन पावर माइनस सिक्स कूलाम, ये हो गया माइक्रो कूलाम में हो गया, ये चेंज करिए और यहाँ पे हो जाएगा पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। Find the charge on the sphere, कितना चार्ज होगा स्फीयर पे ये बताना है, बाद में फ्लक्स। तो देखिएगा चार्ज के लिए हम लोग जानते हैं सिग्मा इज इक्वल टू, एक फॉर्मूला है Q by A. Sigma is equal क्या होगा क्यू, इसका मतलब सरफेस चार्ज डेंसिटी इक्वल होता है sigma is equal Q by A. तो अगर क्यू की वैल्यू निकालनी है तो कितना हो जाएगा, सिग्मा इंटू ए हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू ए हो जाएगा। और आर क्या है हमारा, रेडियस है, क्या है, हम्म, आर हमारा क्या है, रेडियस है, कितना है रेडियस, तो डायमीटर उसका हाफ। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ से देखिएगा, क्यू इज इक्वल कितना हो गया, सिग्मा, पहले क्यू की वैल्यू पूछा है तो सिग्मा की वैल्यू इसका रख दीजिए एट्टी इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और एरिया पाई आर, इसका स्फीयर की एरिया लेनी पड़ेगी, तो फोर पाई आर स्क्वायर, ये स्फीयर की एरिया लेनी, तो क्यू इज इक्वल टू, चलिए हम लोग इधर जगह यहाँ से लेते हैं, तो क्यू इज इक्वल टू दिख रहा है ना, ये वाला लास्ट वाला क्यू देखिए कट तो नहीं रहा है ना, जो क्यू लिखने जा रहे हैं, हाँ थोड़ा सा अंदर हो गया है ना क्यू। चलिए हम इधर कर लेते हैं, आपका इधर भी बन जाएगा काम, क्योंकि इधर तो आपको देख ही रहे हैं।
तो देखिए पूरा कवर हो जाएगा। तो देखिएगा पूरा आपको दिखना चाहिए ना। तो ठीक है, कितना है Q इक्वल टू आपको लिखना है। तो हम लोग क्या करेंगे, Q इक्वल टू देखेंगे तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग जो लगाएंगे फार्मूला हो जाएगा Q is equal to, हम लोग जानते क्या होता है, देख लीजिए। तो Q is equal to हम लोग का कितना हो जाएगा, तो यहाँ से हो गया सिग्मा, वैल्यू रख दिए हम लोग एट्टी इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स हो गया। और उसके बाद जो है यहाँ पे ले लिया फोर इंटू पाई की value three point one four into R की वैल्यू अगर हम रखेंगे इसका तो एक सौ चौवालीस मल्टीप्लाई करके यहाँ पे आ जाएगा। और बचा क्या, फिर से इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। तो इसका मतलब हम लोग को करना क्या, पहले इसका मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें एक सौ चौवालीस यहाँ है और यहाँ से कर देते हैं, फिर एच कर लें एक सौ चौवालीस ये रहा और तीन सौ ये है, थ्री हंड्रेड ये रहा। इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना होगा, सोलह और ये सत्रह और ये फाइव, ठीक। फिर उसके बाद क्या होगा, फोर फोर वन वन से मल्टी, अब थ्री से करेंगे तीन चौके बारह यहाँ पे हो गया, तेरह यहाँ हो गया और यहाँ पे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसको ऐड कर लीजिए सिक्स इलेवन, उसके बाद कितना हो गया यहाँ पे इलेवन, यहाँ पे हो गया छः चार दस दो बारह हो गया, वन कैरी आ गया तो फिर आपका ये फाइव हो जाएगा फोर। तो मिल गया कितना यहाँ से four five two one six ये हो गया। और हम लोग देखते हैं आठ चौक बत्तीस यहाँ से मल्टीप्लाई इसमें कर लेंगे, थर्टी टू का और मल्टीप्लाई करेंगे, ये तो इसका है, इसका इसका मल्टीप्लाई हो गया और एट थ्री जा क्या एट फोर जा थर्टी टू का और मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ से हो गया छः दूनी बारह, एक हासिल यहाँ दो एक तीन हो गया, यहाँ पे कितना चार हो जाएगा यहाँ पे फोर और यहाँ पे हो गया टेन वन कैरी, फिर आगे कितना हो गया यहाँ पे नाइन। अब यहाँ से क्या करें थ्री स्क्वायर एट्टीन हो गया वन कैरी और यहाँ पे हो गया थ्री एक फोर हो जाएगा, यहाँ सिक्स हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन वन कैरी और ट्वेल्व एक थर्टीन हो गया, यहाँ पे टू इलेवन आ गया वन कैरी नाइन हो गया और उसके बाद सिक्स यहाँ फोर्टीन वन कैरी फोर कितना आ गया इतना। तो अगर हम यहाँ पे वैल्यू देखते हैं तो हमारी वैल्यू आएगी one four four six nine one two ten की पावर आप ध्यान दीजिए, पहले देखिए एक जीरो यहाँ छोड़ दिया तो यहाँ से कम होके माइनस फाइव हो गया पहले, ठीक है। अब ध्यान से फिर से देखिएगा, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे चेक करें कितने अंक में डेसिमल, दो यहाँ चार पर डेसिमल लगा, दो दो चार पे यहाँ डेसिमल लगा देना है। जब ये चार पर डेसिमल लगाएंगे, अब यहाँ से इसको उठा के यहाँ करना तो वन पॉइंट फोर अगर फाइव लिख दे तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ सिक्स एक बढ़ जाएगा तो यहाँ पर कितना होगा वन पॉइंट फोर फाइव।
टेन की पावर, ये दो पॉइंट और कम होगा, मतलब यहाँ से बच गया माइनस थ्री अब, ठीक है। दो इधर और आ गया तो यहाँ पर कितना फाइव में से टू और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना बच जाएगा, टेन पावर माइनस थ्री। तो हम लोग का यहाँ तक वैल्यू आ गई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हम लोग मल्टीप्लाई वाला हटा देंगे इधर इधर से, ठीक है, और ये पहले का इरेज कर लेते हैं। अब देखिएगा क्या है ठीक से। अब क्या बोला इसमें कि, अ, फ्लक्स बताना है। तो इसमें जब फ्लक्स बताएंगे तो फाई is equal to हम लोग जानते हैं क्यू अपान एप्सिलॉन not होता है। तो phi is equal to Q की वैल्यू हमारे पास आ गई one point four five into ten की पावर माइनस थ्री अपान जो इसकी वैल्यू है eight point eight five ten की पावर माइनस ट्वेल्व हो गई। तो फाई is equal to जो होगा, यहाँ दो अंक पे decimal one forty five point eight eight five, ten की पावर माइनस, तो यहाँ पे आ गया नाइन, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, टेन की power minus three, minus twelve में से थ्री सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना आएगा, नाइन आएगा। अब बस इसी को डिवाइड कर लीजिए तो हम लोग की फ्लक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो डिवाइड कैसे करेंगे देखिएगा, इसको हम लोग क्या करते हैं कि काट देते हैं थोड़ा सा, चलिए तो हो गया कितना, फाइव से काटेंगे फाइव टू या टेन, फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, फाइव से काटेंगे फाइव वन या फाइव, और यहाँ अड़तीस हो गया, फाइव सेवन या थर्टी फाइव, और फाइव इसके बाद एट जा फाइव वन या फोर बच गया, फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, और उसके बाद थ्री बच गया तो फाइव सेवन जा हो गया। ट्वेंटी नाइन में हम लोग डिवाइड करेंगे वन नाइन्टी सेवन से, तो जब पॉइंट लगा देंगे तो ये दो सौ नब्बे होगा तो वन जा जाएगा तो वन नाइन सेवन आएगा, एक इधर से कैरी ले लेंगे तो थ्री आ गया, एट हो गया तो नाइन आ गया, ठीक है। अब फिर यहाँ से जीरो बढ़ा देंगे तो कितनी बार जाएगा, तो आ जाएगा हम लोग का दो छः एट जा आ जाएगा, ठीक है, एट जाएगा। तो हम लोग यहाँ से अब देखिए डायरेक्टली लेते हैं तो फाइव is equal हो जाएगा, यहाँ से डेसिमल हटाएंगे तो यहाँ एक और कम होके आ जाएगा one point eight into ten की पावर, आ, आपकी वैल्यू आ गई कितनी, तो एट आ गई, फ्लक्स है, ठीक है, तो हमारी वैल्यू वेबर हो जाएगी। ये देखिए तो आंसर कितना, five equal one point ten power eight weber, ये हमारा आंसर हो गया। तो आप लोग ध्यान से देख ले एक स्क्रीनशॉट के लिए। तो हम लोग जो है दो क्वेश्चन और बचे उसको भी कर लेते हैं लगे हाथ, ठीक है ना, तो आप लोग देख लीजिए। तो चलिए हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, दूसरा वाला दो।